Hi guys, I am dear X Patel and welcome back to our YouTube channel Pharmacure. आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि यदि किसी व्यक्ति का uric acid बढ़ गया है और उसकी वजह से joint pain हो रहा है, तब उसमें कौन-कौन सी दवाइयाँ उपयोग की जाएं जिससे कि joint pain को ठीक कर सकें और इन्फ्लामेशन को ठीक कर सकें। देखिए, जब भी किसी व्यक्ति की बॉडी में uric acid बढ़ जाता है तो वह uric acid हमारे बॉडी की हड्डियों के बीच जाकर जमा होने लगता है, जिसकी वजह से joint pain होने के खतरा बढ़ जाता है और joints pain होने लगता है। तो यदि आपको इस प्रकार की समस्या है या किसी व्यक्तियों को इस प्रकार की समस्या है तो जनरली हम चार मेडिसिन के थ्रू इसका इलाज कर सकते हैं, इसको ठीक कर सकते हैं। फर्स्ट जो मेडिसिन है वो है एनसेड है। एनसेड में यदि हम बात करें तो आइबुप्रोफेन ले सकते हैं। दूसरा जो मेडिसिन है एनाल्जेसिक। एनाल्जेसिक में यदि हम बात करें तो एसिक्लोफेनेक सोडियम ले सकते हैं। तीसरा जो मेडिसिन है वह है ट्रामाडोल हाइड्रोक्लोराइड। ट्रामाडोल हाइड्रोक्लोराइड नाम, नाम ही आपने सुना होगा, जैसे कि अल्ट्रासेट नाम से मार्केट में इजीली दवा मिल जाती है। चौथी जो मेडिसिन होती है वह होती है बीटामेथासन। बीटामेथासन एक ऐसी दवा होती है जो कि हर प्रकार की डिसीज में काम कर जाती है। तो ज़्यादातर मामलों में यह आपके घुटनों में या आपके joints pain में यदि कोई किसी प्रकार का इन्फ्लामेशन हो, किसी प्रकार की कोई समस्या हो तो बहुत अच्छी तरीके से काम करती है। तो आप या तो आइबुप्रोफेन ले लीजिए या एसिक्लोफेनेक सोडियम ले लीजिए, दोनों ही एक ही बात होती है। तो आइबुप्रोफेन, अल्ट्रासेट और डेक्सा या बीटामेथासन, यह दवाइयाँ यदि आप पाँच से सात दिन तक दिन में दो बार खाने के बाद लेते हैं तो आपको uric acid बढ़ा हो और उसमें जो joints pain होता है, अर्थराइटिस जैसी समस्या होती है, उससे निजात आप पा सकते हैं। पाँच से सात दिन में ही आपको फर्क नज़र आ जाएगा और अच्छा फील होने लगेगा और आपका जो दर्द हो रहा है, joints pain होता है, वह पूरी तरीके से ठीक होने लगेगा। इसके साथ यदि डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब्ड की गई हैं जो आपको uric acid की दवाइयाँ, वह भी आप ले सकते हैं। तो साथ ही साथ आपको uric acid कम करने की दवाइयाँ भी लेना है, लेकिन उसके पहले यह जान लीजिए कि इन दवाइयों के साथ उसका कोई रिएक्शन या कोई साइड इफेक्ट तो नहीं है। तो चाहे तो आप uric acid को कम करने की दवाइयाँ भी ले सकते हैं और साथ में यह दवाइयाँ भी ले सकते हैं, लेकिन आपको इसके पहले डॉक्टर से कंसल्ट करना होगा। अदरवाइज यदि आपको जो uric acid बढ़ने की वजह से यदि joints pain में हो रहा है, दर्द हो रहा है, तो आप यह इन दवाइयों के साथ आप ठीक कर सकते हैं। और नेक्स्ट एंड लास्ट उपाय होता है कि आप uric acid को कम कर लीजिए तो joints pain जाहिर सी बात है नहीं होगा, या आर्थराइटिस जैसी समस्या नहीं होगी। तो I think आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा और नॉलेजेबल भी रहा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और यदि चैनल पर ना हो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलिए मिलते हैं ऐसे ही किसी नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you very much. जय हिंद, वंदे मातरम। देखते रहिए Pharmacure.